नारायन सिंग सरकील के इस शांदार व्यू के साथ आप पस्वागत हैं लास्ट वीडियो हमने यहीं से शुरू करें और आप देखिए नजारे बहुत ही शांदार मौसम हो रखा है बारिश आने वाले लगती है और शुहाना मौसम है आप यह देखिए बस इस जेन का नारायन सिंग सरकील नारायन सिंग सरकील बस इस शोट पर यह जारा है आज के इस वीडियो में हम यहां से शुरू करके और जैपूर राजस्तान विदान सबाराई राजस्तान के विदान सब्सक्राइब वहां तक जाने वाले आप वीडियो में बने रहें बहुत ही मज़ा आने वाला है तो आइए शुरू करते हैं यह बस स्टेंड नारांची सरकित यहां से आपको दिल्ली आगरा यूपी साइट की आगे लगनवूर और चल्वीड़ शिल्ला इमाचल पंजाब की बसे मिलती हैं सिल्दी के में बस टेंड है और यह यहां पर उसके बाद में यहां आती हैं यहां से आगे निकलती है तो आप जेके सामने स्क्रीन पर अलियाना रोडवेज निकल गई है जो एक पुर्दू नार नोर ऐसे ही अलगले पसे यहां से आपको मिल सकती है आईए आगे चलते हैं सिगनल और उपर पैदल का क्रोसिंग का बना हुआ है आईए आगे से राइट साइड में गूमकर आगे चलते हैं सिगनल से राइट गूमते ही यह बस इस्टोप है लोकल बस तेंड नारा सी सर्किल का जो लोकल सिटी बसे चलती है उनके लिए यह यहां का विव है आईए और आगे चलते हैं यह सेंट्रल पार्क का गेट नंबर पांच का बाहर का विव है में रोड का जो आगे सिधा SMS की तरब निकलता है और आगे सिगनल आ रहा है वहां से हमें लेप साइड में गूमना है चली आगे चलते हैं यह सिगनल सिधा निकलता है SMS हमें यहां से लेप करना है आई आगे चलते हैं कि सिगनल से लेफ डाते ही यह वीव आपको दिखना में निकार और यह यहां पर लेफ साइड में अपर का एरिया है अंदर आई आगे चलते हैं यह नोकल का बस स्टेंड है कि समस मोड के नाम से किछी समस होस्पिटल है और यह पूरा यहां का व्यू यह नारांची सरकिल से जो बसें सिंदी केम को जा रही है वो बसें और वो रूप आई और आगे चलते हैं यह आपके स्कृत मेरीज गार्डन इस रोड के उपर मेरीज गार्डन है काफी लगजरी काफी बड़ा रोड़ है और काफी यहां पर ये चैंट्रल पार्ट है वो कि में जगह है यह बड़ी-बड़ी साधिया होती है आज यह वर आगे चलते हैं यह संट्रल पार्क का गेट नमर चार और यह सामने का यूँँ आप देख़ मारे हैं आई ये और आगे चलते हैं और ये आप देखें हरियाली क्योंकि एक तो पार्क का इलाका है ये सेंट्रल पार्क है हमारे लेफ साइड में और ये जो घर है वो भी बड़े-बड़े यहाँ पर घर है तो उनके यहाँ पर बहुत हरियाली आप देख पारे हैं आई और आगे चलते हैं ये सेंट्रल पार्क पार्किंग गेट नमबर तीन और ये सामने का व्यूँ आई ये और आगे चलते हैं इसी रोड़ पे ये रोयल अपार्टमेंट बिल्डिंग और ये यहां का वियूं कि यह यह पर एक वर मेरिज गारण, औरएथर भी अई गर गारण ये जो 주ender यह बड़े बड़े ये पुरा यह यहां का वियूं सब्सक्रांट आइए और आगे चलते हैं बी-म बिड्ला स्साइंस एन्स टेकोलोजी सेन्टे यह पीम गिर्ला टेख लोजी सेंटर का में गेट अंदर जाने का और यह सामने का रोड़ से वियू यह इस राउंड बॉर्ड से गिर्ला और्टोरियम का वियू और यह सामने सांदार खुआरे के साथ में गार्डन का भी वियू और इधर हम घूम के देखें तो यह हमादे सामने स्टेट्यू सर्किल है जो इनके जयपूर का एक फेमस सर्किल बड़ा सर्किल आए और आगे चलते हैं और यह यहां का शांदार व्यू इस्टेट्यू सर्किल यह गवर्मेंट ओफ इंडिया का इंकम टेक्स ओफिस जयपूर का और यह यहां का सामने से व्यू इधर यह पीछे इस्टेट्यू सर्किल और यह सामने पूरा अगी स्टी रोड और लेफ साइड में सेंट्रल पार्क यह सेंट्रल पार्क का गेट नम्मर दो सेंट्रल पार्क जेपूर का 129 एकड में पहला हुआ पांच किलोमेटर की जोगिंग ट्रेक के साथ बहुती बड़ा पार्क है और यह सामने का व्यू यह सब और अफिस यहां पर आईए और आगे चलते हैं यह सेंट्रल पार्क का गेट नम्मर देख है और यह अंदर यहां पर पार्किंग भी है यह सेंदर जाते हैं यह पूरा सामने का व्यूट को सामने सासन सची वाले है सेकरेट रेट रास्तान गवर्मेंट का आईए आगे चलते हैं असोग कलब महराजा स्वाइमान सिंग ने 1929 में इसकी स्तामना की थी यह असोग कलब सेंट्रल पार्क के बिलकुल चिपता हुआ लगता हुआ और यह सामने का व्यूट इसी रोड पे असोग कलब और सेकरेट रेट से आगे बढ़ते ही यह आगे का व्यूट चांदार कुली रोड और यह रोयल लूप आप लागा आईए और आगे चलते हैं इस राउंड बॉर्ड से सिधा निकलते ही और सामने यह जनपद आप यह देखें जनपद रोड आ जाता है और यह यहां का व्यूट है और सामने यह एल आईए सी का उपीस है और इधर मैं गुमा की दिखाओं आपको तो यह सामने जो जंड़ा दिखाई दे रही है राजस्तान हाई कोर्ट है और यह सामने बड़ा पार्क पी शेंट्रल पार्क जिसको में बोलते हैं यह उसका इलाका और यह यह यहां पर राउंड बॉर्ड बना हुआ है आईए और आगे चलते हैं विदानसभा की तरफ और यहां SMS स्टेडियम अमर जवान जोती सहीदों के लिए बनावाई यह जगह जो SMS स्टेडियम के बिल्कुल बाहर की तरफ है और यह यहां का पुरा व्यू सामने आप जखेंगे लिए विद बावन है विद बावन फाइनेंस डिपार्टमेंट स्वाइमान सिंग स्टेडियम SMS स्टेडियम और यह इसका इंट्री का गेट है और इधर से हम गोम के देखेंगे दिये पूरा व्यू और यह सामने अमर्जवान जोती सहीदों को नमन किया गया है स्टेडियम के बाहर का स्वाई मानसें स्टेडियम के बाहर का स्वाई मानसें स्टेडियम यह राजस्तान आवाशन मंडल का उपीस है और इसी के साथ यह विद्यूत बावन का उपीस है और इसी रोड पर सामने राजस्तान विदान सवा आई और नजदीक चलते हैं और यह श्यांदार भववे राजस्तान विदान सवा यह गेट नमर दो है यहांपर और यह जंद्पत रोड जो है उसी के उपर यह इसके सामने का व्यू इधर हम जुन के देखें तो यह जंद्पत रोड है काफी बड़ा सांदार तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपने बुरा वीडियो यहां तक देखें यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लिए और एक लाइक करके जरूर जाए अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी तब तक आप अपना और अपनों का ध्यान लगए जय हिन जय भारत